Hello friends, welcome to the commerce study point. आज हम लोग Businessstudies के एक और यूनिट को कवर करेंगे जो है management as science, art and profession. तो अगर हमें Management को एज ए science समझना है तो सबसे पहले ज़रूरी है कि हम science का मीनिंग देखें कि वो क्या होता है। Science refers to the systematic body of knowledge which accept the things only after the basis of observation, experiments and verification of the facts. मतलब science क्या है, एक सिस्टमैटिक बॉडी है जो पूरे एक सिस्टम के साथ चलता है और इसके अंदर केवल वही फैक्ट्स ऐड किए जाते हैं जिनको अच्छे से ऑब्जर्व किया गया हो, जिन पर एक्सपेरिमेंट्स हुए हों और जिनको वेरीफाई करा गया हो प्रॉपर तरीके से। विदाउट वेरिफिकेशन science के अंदर किसी भी फैक्ट को जगह नहीं मिलती। तो science पूरी तरह से ऑब्जर्वेशन, एक्सपेरिमेंटेशंस और वेरिफिकेशंस पर बेस्ड है। अब हम इसकी आगे की चीज़ें समझते हैं जो है testing of management as a science. इसको हम characteristics of management as a science भी कह सकते हैं। फर्स्ट है systematic body of knowledge. Science क्या है, एक सिस्टमेटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज है। मतलब science के अंदर जितनी भी चीज़ें होती हैं वो एक सिस्टम के अकॉर्डिंग चलती हैं। इसके अपनी थ्योरी होती है, अपने ही प्रिंसिपल्स होते हैं जो कि Management के एक्सपर्ट्स ने बनाए हुए होते हैं बहुत सारे रिसर्चेस करने के बाद। science के अंदर जितनी भी चीज़ें आती हैं वो सब एक्सपेरिमेंट्स के बाद या फिर ऑब्जर्वेशन के बाद ही आती हैं। तो वो ऑब्जर्वेशन या वो एक्सपेरिमेंटेशन या चीज़ों को वेरीफाइड कौन करता है, वो Management के एक्सपर्ट्स करते हैं। और कैसे, रिसर्च करके, उसके बाद ही किसी भी फैक्ट को science के अंदर ऐड किया जाता है। तो ये था हमारा system systematized body of knowledge. Second point है प्रिंसिपल बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंटेशन। जितने भी प्रिंसिपल science में ऐड किए जाते हैं उन सब के ऊपर पहले एक्सपेरिमेंट होता है, उन्हें कंटिन्यूस उनके ऊपर कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट किया जाता है, तभी उनको आ, बे मतलब उनको एक अच्छा प्रिंसिपल माना जाता है, वेरीफाइड प्रिंसिपल माना जाता है। जैसे कि जो भी हमारे केमिस्ट्री के इक्वेशंस होती हैं या फिज़िक्स के फॉर्मूलेज होते हैं तो वो तभी आते हैं जब उनको ऑब्जर्व किया गया था, उनको एक्सपेरिमेंटेशन पे डाला गया था और उनको वेरीफाइड किया गया था। विदाउट एक्सपेरिमेंटेशन science का कोई प्रिंसिपल नहीं बनाया जाता, और अगर वो होता है तो उस अगर वो प्रूव नहीं हो पाता तो उसको science का प्रिंसिपल हम नहीं कह सकते। थर्ड पॉइंट है यूनिवर्सल वैलिडिटी। जो हमारे science के प्रिंसिपल्स होते हैं वो यूनिवर्सल वैलिडिटी के होते हैं। मतलब अगर हम कहीं भी जाएंगे तो वो ऐसे के ऐसे ही हमें मिलते हैं। जैसे कि two plus two is equal to four होता है, ये सबको पता है। तो अगर हम कहीं भी चले जाएं, इंडिया के किसी भी कोने में चले जाएं, तो वो हमें two plus two is equal to four he answer मिलेगा। ये क्या है, ये एक चीज़ यूनिवर्सल है, हर जगह सेम है। ऐसे ही science जो होता है वो एक्सपेरिमेंट्स पे डिपेंड करता है। तो science के अंदर जितनी भी चीज़ें आती हैं वो यूनिवर्सली वैलिड होती हैं।
मतलब हम कहीं भी चले जाएं वो हमें सेम ही मिलेगी। C O two carbon dioxide का फॉर्मूला होता है, तो वो हमें इंडिया के हम किसी भी कोने में चले जाएंगे या कहीं भी जाएंगे, यूनिवर्सली not only India, हम कहीं भी जाएंगे तो वो हमें सी ओ टू को एज अ कार्बन डाइऑक्साइड ही देखने को मिलेगा। तो ये थे कुछ science की characteristics. First, systematized body of knowledge, second, principle based on experimentation और third, universal validity. Systematized body of knowledge वही कि वो सिस्टम के अकॉर्डिंग चलती हैं सारी चीज़ें, ऐसे ही कुछ भी चीज़ नहीं ऐड कर दी जाती। जो भी लॉज प्रिंसिपल्स होते हैं सब किसके ऊपर बने हुए होते हैं, एक्सपर्ट्स के रिसर्च के बेस पे। सेकंड वही था प्रिंसिपल बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंटेशन, जितने भी प्रिंसिपल्स बनाए जाते हैं केमिस्ट्री के हों, फिजिक्स के हों, किसी भी चीज़ के प्रिंसिपल्स जो बनाए जाएंगे वो किसके बेसिस पे बनाए जाते हैं, only on experimentation. Without experimentation science का कोई भी प्रिंसिपल नहीं माना जाता। थर्ड था यूनिवर्सल वैलिडिटी, कि हम कहीं भी चले जाएंगे जो फैक्ट हमें यहाँ देखने को मिल रहा है वही फैक्ट हमें उसी वे में कहीं दूसरी जगह देखने को मिलेगा, जैसे कि सी ओ टू हो गया या फिर two plus two is equal to four, वो हर जगह सेम ही होता है। तो हम कह सकते हैं कि Management as a science क्या है। Management as a science is depend on the only verification, experimentation and observation. हमारा सेकंड टॉपिक आता है management as an art. Management as an art क्या है, इसको समझते हैं। सबसे पहले अगर हम Management को एज एन Art समझने जा रहे हैं तो सबसे पहले हम इसका मीनिंग देखेंगे कि Art क्या होती है। Art refers to the practical application of existing knowledge. मतलब when a person after completing the course of law start working as a lawyer lawyer in court, now his work is called as an art. मतलब जैसे Art जो होता है, जैसे हमने कोई भी नॉलेज ली, उसको जब हम प्रैक्टिकली अप्लाई कर रहे हैं अपनी लाइफ में, जो हमारी एग्जिस्टिंग नॉलेज है उसको जब भी हम प्रैक्टिकली अप्लाई करते हैं अपनी लाइफ में तो वो Art होता है। जैसे कोई पर्सन है, उसने लॉ का कोर्स किया, लॉ की डिग्री ली, अब वो वर्क कर रहा है कोर्ट में एज एन लॉयर, एक लॉयर के तौर पे वो वर्क कर रहा है, तो वो किस चीज़ पे डिपेंड कर रहा है, उसकी नॉलेज पे। अब वो अपनी नॉलेज को क्या कर रहा है, वो प्रैक्टिकली अप्लाइड कर रहा है। हम्म, तो art refers to the practical application of existing knowledge skillfully. अब हम Management as an Art की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स देख, देखते हैं जिन्हें हम testing of management as an art भी कह सकते हैं। फर्स्ट है एग्जिस्टेंस ऑफ थ्योरेटिकल नॉलेज। मतलब जो हमारा Management होता है उसकी जो एग्जिस्टेंस होती है वो डिपेंड करती है, Management एज एन Art की बात हो रही है यहाँ पे, तो उसका जो एग्जिस्टेंस है वो डिपेंड करता है only on the theoretical knowledge. जैसे कि जो भी हमारे हमने देखा है कि जो जैसे हम Management पढ़ते हैं तो वो भी कुछ ना कुछ थ्योरीज पे बेस्ड है, हमें कुछ बहुत सी लिटरेचर देखने को मिलती है उन पर। तो जो भी नॉलेज बेस्ड होती है वो किस पर होती है, थ्योरेटिकल नॉलेज पे बेस्ड होती है Management एज एन Art की।
सेकंड है पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन। हमने देखा है कि बहुत से ऐसे पर्सन होते हैं जिनके पास सेम डिग्री होती है लेकिन उनके वर्क करने का तरीका अलग होता है, बट उनका जो ऑब्जेक्टिव होता है वो सेम होता है। फॉर एग्जांपल कोई दो टीचर्स हैं, दो प्लेयर्स हैं, है ना, दोनों टीचर्स क्या करेंगे, अलग अलग तरीके से पढ़ाएंगे, लेकिन उनका मोटिव क्या है, स्टूडेंट्स को टीच करना, स्टूडेंट्स को चीज़ों को समझाना। कोई दो प्लेयर्स हैं वो अपना अलग अलग तरीके से खेलेंगे, बट उनका मेन मोटिव क्या है, खेलना। तो यहाँ पे मोटिव तो सेम होता है लेकिन सबका अपना अपना पर्सनल तरीका होता है चीज़ों को अप्लाई करने का, अपनी नॉलेज को अप्लाई करने का। जैसे कि हमने मैथ्स में भी देखा है कि बहुत सारी चीज़ें ज़रूरी नहीं है कि एक फॉर्मूले के बेस पे ही निकलें, कोई उसे किस तरह से समझता है और कोई किसी और तरीके से, लेकिन मोटिव क्या होता है, आंसर लाना, आंसर निकालना, उसका आंसर तो उसका सेम ही होता है ना। तो सबका तरीका अपना होता है लेकिन मोटिव एक होता है। थर्ड आता है based on practice and creativity. जो हमारा Management as an art है वो बेस होता है किस पर, प्रैक्टिस पर और क्रिएटिविटी पर। जो मैनेजर होता है वो अपने आप को इम्प्रूव करने के लिए, अपने आप को बेटर बनाने के लिए कंटिन्यूस कंटिन्यूस रूप में कुछ ना कुछ प्रैक्टिस करता रहता है, कुछ ना कुछ क्रिएटिव थिंग्स लाता रहता है, तभी वो अपने आप को बेस्ट बना सकता है किसी दूसरे के कंपैरिजन में। तो ये बहुत ज़रूरी है Management as an art के अंदर कि जो भी पर्सन अपनी एग्जिस्टिंग नॉलेज को अप्लाई कर रहा है प्रैक्टिकल वे में, वो उसकी प्रैक्टिस करता रहे टाइम टू टाइम, और साथ ही साथ क्या हो, क्रिएटिव हो। तो आज हमने देखा Management को एज एन science और एज एन Art. कल हम पढ़ेंगे इसको Management एज अ profession क्या होता है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, share कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आगे की मैं जितनी भी वीडियोस लाऊं वो सभी आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। इसका एक पार्ट और आएगा इस वीडियो का जिसमें ये वाला जो चैप्टर है, ये वाली यूनिट हमारी कंप्लीट हो जाएगी, management as an science, art and profession. Thank you guys, thank you for watching.